सनम सीफिली पेश कर देने स्वाख लिगेश करे में तेनी देश के दा रंग लिखयाम सब्सक्राइब देखने वाले सारही मसी दर्शकर मेरलो जैम सी दी मैं तोड़ा अपना पास्टर केश कुमार अज़ जसी पहुंचे हां दिस्टरी गुर्दास पूर दे पेंज सत्कोहा देविच और इस पेंज देविच परमेश्र दी सिवा करने वाले मसीही लेखक जन्दगी दे बारे ओना दे जन्दगी दे सफर न तो हड़े ना अलसी संजा करांगे जन्दे गीत हन सेवा दे मेदान विच जे किसे दिन मैं मुड़के ना आया जंग जारी रखे हो एक होर उनना बड़ा मकबूल उना दी जड़ी है शायरी जड़ी है और गीत जड़े मकबूल होए ने उना विच्चो है मैं बीजन चल ले आहां यसु तूं उगा दे में सो बड़े ही अच्छे लेख कहां अज जसी उन्दगी नू बड़े लोग काट जान देने हां उन्ना दे लिखी हो जड़े गीत हन उन्ना नू बहुत प्यार देता जंदा है बहुत कि जड़े लोग परमेश्र विच बड़ी मेंत कारें ने उना अगे लेकर आए मैं तुड़ी जल्दी दिना उना मुलाकात करवाना अंजी पास्टर जी सब तो पहला ता जैम सी दी जैम सी की जैम सी की गौड लेस यू तोड़ा स्वागत कर दें जी सनाम सी टीवी चैनल पर प्रवीर समसी तान बरकर देवे सी वी अपने पेंड चे अपने कार चे तो आड़े दिलों स्वागत कर दो और सानू बड़ी खुशी होई है तो आड़े पेंड देवी चाके बड़ा अच्छा महाल है इस पेंड दा और तुसी बहुत प्यार देड़ा है साधी टीम न चाहांगा तो आड़ी फैमिली दे विच पास्टर जी कौन कौल है जी मेरी फैमिली दे विच्छे सी तेन पैंड पर आहां जी और तिन्ने शादिश होदा है ते साड़े ममी डैड़ी बिलकुल ठीक ठाकने है जी प्रवुदा बड़ा फजल है ते एक साड़े कूल चर्च चोटी कलीसी आया तो यसी लोकल भी सेवकाई कर दे हां तो इदर उदर जाके गड़ियां चे बजारां चे सौंड पिछे पाके और प्रविश मसीद नामदा परचार कर दे हैं जित्तों तक भी साड़े को पहुंचा है जन्दा सी कोशिश कर दे हैं कि उत्तों तक चोटी बेटी शिफा गिल और उस तो एक होड़ चोटी बेटी है तब ही था गिल जी बहुत काट परिवारों होंदे हैं जिन्दरा सारा परवार जिड़ा है मसीदे विच होंदा है एक गाल्द से कि तुसी शुरू तो ही मसीदे विच सी जी मैं क्रिश्चन फैमिली कुछ आप भी लिखे क्रिस्मस बगारा सब दे उत्ते सी बड़े दिलो योगदान पहुंदे रहे पस्टर मांतिगल जी गाल में दसी है कि जो लिखना है ना एसी जान दे खुदा दे वल्लों होंदा है हाना पर परमेशुर दे कोलता सानू प्राप्ती होंदी है पर दन्यावी तोर तो भी कोई ना कोई अस्ताद होंदा है टीचर होंदा है ताथ तो अड़ा अग्धा अस्ताद जी कौन ने तो आड़े जिना ने तो अनुं सकाया है लेकर रहो जी है एह स्वाल बहुत आया है तो मैं इंतजार में चीसीगा के स्वाल पुच्छाए जाए हाँ जी मैं मेरे उस्ताद सरदार सुलकन सरदी नजदी की मेरे पेंड़ा उनना दा साथाट किलो मीटर तो ये बकाइदा मैं आज भी उनना दे को जानना आज भी सेख़दा हैं परमेशुर वल्लो ते गवे लायक के जान लिए परमेशु ने मनुख खां दे राही काम करना हुंदा। पागे के सवेन जा जो सुलेमान दी हैकल सी इगी। सुलिमान दी हैकल दे वेचे बकाइदा रागी सी गे रागणा सी कलाम च लिखिया उन्ना नू एक सखोनवाड़ा भी सी जिदा नाम कननिया सी गा हाला कि हैकल ची सी गी हैकल ची प्रभू भी सी लेकिन प्रभू उन्हें एक मनोख़ दे अंदर एक बुद्ध पाई सी कि ओस खास है कि सारे आँ जी जिदा पौलूस भी केंदा के मैं उस्ताद यां मैं टीचर यां इसाब भाना तो परमेशुर दा दे मनोख़ दा एक काम करन परमेशुर सदाई अपने मनुख़ दे मतलु मेरा कहन दा के गल करता है तो आज जी जिदा सब को जी खतम हुंदा जा रहे हैं कोई सिखना नी चाहुंदा खास करके मैंनो याद आ गया कि सब लोक ना संगीत दे पिछे बहुत ने जी तबला हर्मोनियम गटार कैश्यो सब यानि के संगीत वजाओन दे पिछे वो सिख दे वी या किया लो सिखन दो बिना वैसे वदिया गोंदे या लेकिन गल ए आ कि जिदो लिखन दी गलतों से कीती है ना लिखन दे वेचे उस्तादी शिगिर्दी वारा मामला शुनने या बिल्लकुल है निगा है यह नहीं है मैं इस गलता मान मैसूस करना के मेरे उस्ताद जी है जिक्नाeles दे कूल अजेवी जान दाया है मैं जा जांदा हूंदा सी ना थैकोल इस पिसने समा सख्खेंचा की कर सक्त lige्त दो जाना सबरुं कि ठीज मान दे वीच सिगा या अच प्लस वन दे बिच ओं तो पीर थने संद दो जो शायद मैं दस्वी कीती सी, दो तेन चार दी गाल, हाँ जैं, दो जार तेन चार दी गाल है, ते साधे टीचर सी गे, ते ओ, कवितामा लिख दे सी, मैं क्या पर मिन्नों भी सिखाओ, अच्छे तो उन्हों के जड़ा है, ओ, स्कूली ग्यान तो ही पहाँ गया, कि मैं सिखना चांदा है, जी, जी, साधे इलेक्टिव पंजाबी लगी, उन्दी सी किताब मेरी ओ, फेवरिट सीगी, क्योंकि उदर चे कवितामा सीगी, ते मैंनों क्या के तुसी मैंनों सिखाओ, कहिंदे के मेरे को टाइम नहीं, ते मैं अपने उस्ताज जी को ले जाना, जी ओ मैंनों उत्ते लेगे, उस्ताज लखन सरदीजी कोल, ते उत्तों फिर मैं मैंनों जादा चेटक पाया गया, फिर मैं लगा तार हफ्ते चे दो दो वरी, तें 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 वरी भी जाना, ते फोन ते गलबाद करनी मेरे को रिया नहीं सी जाना, क्योंकि इन्नी महबत होना फिर नहीं जाना, क्योंकि इन्नी मेरे पकड़े, पकड़े सी गी, पकड़े मेरे घजल दे उत्ते न, घजल ते, बेहरां ते, किसे भी बेहर विचे नी पकड़े आके, ओ मैननों यानि के अपना उत्तरदकार इबना होना चाहुं दे सी गी, लेकिन फिर मैं इस पास से में प्रभूने अपने पासे ले लेदे ऐही ओही तकनीक जीड़ी मैं सिखे आ बेयर सिखे आ शन्द सिखे आ मातरा माँ अच्छ वजन से क्या पूरी तरह तो मैं हरी एक बेयर चाही गजल लिखी आ कोई यह पार्ट्स ने माल यह शांद लाग चीज है गजल लाग चीज है तुसी दर्शकान दर्शे विजर तुसी यह चीज़ां कह रहे हो क्योंकि अगर आप कैसे तो मसीप जन्जा कोई कवीता लेंदे हैं तो आप एक आम तरीके ना पढ़ लेंदे हैं पर ओधे विच्व कई पार्ट्स बने हों देने भी अई दो शुरू करना इस तो ख़तम करना है एंडे दा है हाना विच्छाल लड़ा इस से एह होना चाहिए दा ते इनू कनिकलूजन तक के में लेकर जाना ओ दर्शकान तुभी समझा यह थोड़ा जैब लिखना जेड़ा है ओ वी एक ज्छान दे जिद आपके इन दे पी फलाना गी ता केड़े राग उट ना तो ते जन जिड़ा हर्मोनियम ते या कैशी ते उनू पता होगा केड़े राग जो गड़ा फिर ऐकड़ा जी ज़ए फिर कुछने कर सादा इस करके कवितामा जिडियाने इन्श आ दे शक्त्रन क जी कवितामा दे शान दो गजल दे बहर होंदे गजल दा बहर होंदा बहर होंदा भी अच्छा दा उदा तुकान जिड़ाया ओक मीटर चेहां और फिर उस बहर नू कैंड़गा तो अड़े कोड अंदाज किना वदीया यह यह दे ते माइने जादा रख़ग तुसी किना बैठेया तुसी वदिया उनु कैई सखतेयों पर गालड़ista लिखह अंदाझ पता नूगभा पता हूँए नई केन लैजा नहीं नहोंदा ते ओगालनी बनधे मेरा एक शेर है जिदा मेरे गीत मेरे मगरोज माने गउनगे या शुदाई गउनगे या दिवाने गउनगे या दिवाने गउनगे आमनेलों इनों एद़ी प्रचभ दिवानें गणगे , यह क्श्धा गणगे , यह लेजग है लेज़ाया दाभनें चाहिए एक बड़ा तक्रण लेज़ा हुआ , मैं बहुंट साहे शाइर ने मैं बहुत शाहि आनों पडहेया किन्न लेकर पना किसे स्ट वय रभलेखे ग्यास? अफ़न पर फ़स्टित पत्र कंदे तो पकाइदा थे रिठी दूसे सुषएे हैं अजी इसे। सुर्जीत पात्र हुना वण नो मैं बहुत ज्यादा पड़ेया तो शिवक्मार बटालवी नो बहुत पढ़े हमें, जो तो बटाले दिशाने, हाँ जी, शिवक्मार बटालवी नो मैं इनना पढ़े हा, कि साब लालो कि मैं सारी रात नो पढ़ सकता है, सारी रात वह बंदे नो पढ़े हमें, ते उस तो बाद मैं अमरता परीतम नो बहुत पड़ेया, सुर्जीत जाजनु बहुत पड़ेया, यानि के बहुत सारे शायरां दे नाद मेरे या मुलाकाता हुँ या उनना रूब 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 देखन दा मोका मिलेया, शेव कुमार नु चलो ते पहला दे चले गए, लेकिन मैं उनना बहुत जादा पड़ेया, जदो उना मैं समाया आपने दो मतलब इना बचल लिया मैंऄनौ आपने आपने विसरा कि इस करके बहुत सरे ऐसे देख्या करते देकर तुसी यह किते मैंनु सुनु जाने कि नहीं तै centimet कि ते मैं गावा ना मिनो मौका मिले स्टेज से ते मैं तबला बहुत काट यूज करहा हुना कल एक एश हो यह हर्मोनियम दे कोड़ देनार दो बुके उस चीज नो गावना शायर असल चेदा है हुन दे अच्छा शायर चेदा हुन दे और रिदम चेदा हुन दे और अपनी ला अन्दी है हँना तो आज कल मैं देख रहे हैं क्योंकि एजड़ी चीज जाने ना तबला आ गया सब चीज़ा तेज तेज आज कल कर दे सारी लफजां दा सिद्धा ही कतल है पूरी तरह कतल है फिर सवाल है ते ए होंदा है कि आजड़ी जड़े लेख गया प्राने प्राने वर्शी पर या फार के किते रह गया पर जी प्राने वर्शी पर जेड़े ने मैं उनना दा नाम भी लाना चाहूंगा जिनने के मैंनों याद ने साधे गौंड वे चेते पेंड लेल तों उस्ताद राजुरंगीला जी ते बहुत ही सुरीले सखुंदर सोना जी पास प्रत भूंड को जो शक्तो हुआ हुआ है लोगल नहीं कर दो विटता जाए मैंनों और विजया आज भी तोंसैंता सिना थे गौंड जू लंडल कर से ने समखूब लोस जाएं ने विजया है एंदोंध ज़ी कि मूझ दोन शुओएयज भी लोम दोन कीउ ॉध ज कुड़ या मतलब के अन्दा जो के कैस आकाती है उननों फैशन ही लालो है नहीं सी औना को गडासी गडासी अज गडासी अज गडाया है नहीं फैशन ज्यादाय है कितने किते आ पासर मानति गेल जी एवी कहा सकते है कि मुजिक दी चका चौन्द ने की शब्दा नू दबा लिया क्य कि अगर असी खर्चा बड़ा किता है बड़ा मालो बड़ी बड़ी बंदगी करवा लए और विचे किसे दे कोई पल्ले ही ना पही कले साज ही पल्ले पहागे तब फिर कोई फैदा उस चीज दा नहीं है ओ चीजनों सी डिसकस का रहे हैं प्लीज माइंड ना कोई करे तब मै गले करे की शब्दा नू साज जाने दबाले जी जी बिलकुल मैरी बेटी शिफा गिल गोंदी है जी मैंनो यही क्या कि कल्ले हर्मूनियम दे नाल गाले ना सारे इसाजी बंद करा देने लोका नू पहला ए पुछना है पि जो मैं कह रही हैं समझ लगदा फिर गोणा है ज कि लोका आता का लफज पहुंचन लफज पहुंचन लफज कलाम चल लखे आद वेचे शबज सीगा शब्द परमेश्यों सीगा तो एक वार दी गाला है कि ते प्रोग्राम सी बहुत सारे वर्शी पर आई सीगे मेरी बेटी नो लगपा कि साधे बारा वजे टाइम मिलेया मैं भी उस जगह ते सीगे ते बहुत वदिया प्रोग्राम सीगा ते असी बड़ा इंतजार कर दे सौंगी सीगी है सुत्तीन उठार के क्या पी चल गा गीत तेरा नंबर आ गया मुड़के मुका नी मिलना एंड एंड आया लास्ट सारा कुछ बंद करा के कल्ले कैशियों गया ऐसी हो गी सीगा जिड़ा इत्थो तक लेके आया अगे भी लेके जाएगा और सबने प्यार देता है मतलब कैने दा है कि गीत दा मतलब की है गीत दा मतलब है लफज देनी लोग कांगा हाना म्यूजिक बहुत है अज म्यूजिक दी मसीहत वेच कमी नहीं वर्शिपर प्रावां दी पैना दी कोई कमी नहीं कमी पता का दी या लेरिक्स दी कमी लेरिक्स दी कमी मैं किते गया थे उन्हें मैं किया कि तुसी गजल गाया करो मसीहत वेच गजल है नहीं है वो गले है गया मैं दसना चाओना जे तुसी सुन रहे हो मसीहत वेच गजल गौन दे गल है गया पर ओफिशली रिकॉड क्यों नहीं करूंदे फिर तो क्योंकि आज चक्कर की चाल रहे आया कि आज ए देखे आज दा प्याची जी मैं ऑफिशली करादना रिकॉड स्टूडिय रिकॉड करादना या कि यह चलूगी गाले दे ठीकी यह सारी तो परमेशर हो दे छोष कोई कवेगा कोई ना सुने कि दुनिया ने नहीं सुनेया मजाग की ते यह दा मतल नौ ने परचार बंद करता वह वटी गलागई है अज कि मेरे रातो रात मेरे व्यूजी मिलियुंज चले जान मैरे BGuylion चले जान पर मैं गाल कहनी चौनदा है यह व्यूजी जड़े ने व्यूज ने किसे बचाना नहीं अगर शग सेही बंदें ने किसे नी वी तोड़ा एक गीत वज़ी अशेयर कर देता है जा सोन लिया की पतोदी जिन्दगी बाच जागे इना चकाचों दे पिछे ना जाएए उन्हादे केंदा मतलब ही है कि अज गजल जागर होन तक किना सकूँ जड़ा सानू मेले अरनस्ट मल तो बाद अरनस्ट मल हुनादे कोल अवाज सी इदर भी आवाज है कि अरनस्ट मल साब कोल साज सी इदर भी आगे अरनस्ट मल हुनादे कोल लेरिक्स सी के आज इदर है ने एक आट है अरनस्ट मल जी आज जिन्दा ने लेरिक्स करके जिन्दा आज देखो कोई मालों मुसी गीता है वो चार के दिन लोग जाद राख दे या उद वा पो ले जान दे ए ते इद्धा या जी जिद्धा बच्चा पैदा होया ते उतो बाद हफ़ते बाद मर गया दाओ दे जबूर क्यों जद्धा ने लिखे हुए अद्धे वेचे कला दे जैसे शायरी चे तजर्बा नी हागा ओ आज जी भी मरी तकालवी मरी ते लखा नो मार के भी हटूँ जदो मेरा एक गीत आओ दे विचे होये ने तजर्बे या मानत दे देखो जेड़ी तजर्बे ना गाले है ना वो गाले कुछ हो रहे हैं हाँ ना एक गाले हा के लोग क देखो जेड़ी तजर्बे ना तो इना दोवादे विचे हो जेड़ी गाले है ना पारी गाले हा ओ तो आड़े तजर्बे जो जेड़ी गाल निकली है ना ऐ गाले असले मैं दाओ दे जबूरा नो बहुत पसंद करता है दाओ दे जबूर एक खुली कविता है कविता दो इस करके एधी ट्रांसलेशन हो सकेथु और फाचाच एग खुली जन्हुंग कुली कविता प कहिए ठीक है ने जिद्धा पाशु नहीं लिख दे सीगे सजीव्ध पात्र ने भी कई चीजाँ लिखियां ते खुली कविता बड़ी फेमस कविता मैं भी कई खुली कविता नहीं जा साकते। दाओद दे जबूर बाइबल पढ़के नहीं तुसी गा साकते। बाइबल पढ़के नहीं इद्धा का साकते। मैं खोश हो या जदो इद्धा गल नहीं बने। खुदाने एक बंदे नो इस्तेमाल कीता। अठारवी सदी 14 जन्म होया। इमाम उल दीन शेहबाज। पादरी इमाम उल दीन शेहबाज। उन्ना ने इना जबूरानु लेके तुक बंदीच कीता ही। आज जसी जबूरता आएगा सकते। तो कहना नहीं तो मतलब एजा के प्रभू मनोखनु इस्तेमाल करता है। प्रभू ने जह लिखे प्रभू न ही साल nessa साला बाद एक बंदा भी ले अन्दा। बंदा इनी साल लागे। यह सीन ते ले लेंदा। खार शादिया लाग जिया। ही। प्रभू ने श्तवरत होelें जन्lys, लुटे पिटें पहला दी। तो मतलब आएगां के पहला नहीं जबूरता ही। जद तक तक तोक्व तोकबंदी दी बहुत काट आया है, तकनीक दी बहुत काट आया, मैं कहना चाहूँ गा, कि मैं बहुत सारे गीत सुन दे आया, मशुहूर, famous, वर्शिपर भी मैं सुनें, सुनदा मिया, तो सब सरगम सैटे आ, अलाप सैटे आ, सब को सैटे है, याद रखो, उनना दी तोकबं अजी अंचे निकल रहा है गैश कंडी ये उष्टे लि kendra को साई जे बूर्फ स्टूश्ट थुर केटा रहा है बनना की नहीं है तो नहीं है उन्म मेरतों संतुश्ट तो बैदर चाहा है है तो सामयम है उसल्क्ध मेरते है पीसलड आ स्पॉंसर कार देगी तो मैं एगल कहनी चावाँ गा कि जड़े स्पॉंसर ने साठे परा उना नू भी शायरी बारे पता होना चाहिए उना नू जे उना नू शायरी बारे पता है और एक वदिया लेकक नू चुन गे ओ लफजां देना वेखन गे भी ठीक है अपा पैसे ला रहे हैं लफज की नहीं एक ना पंजाबी दी कहावत या एक पैर काट तुरना तुरना मड़क देना पर काट कार लो वदिया करो तो स्पॉंसर जिन्ने विने मैं बेंती कारदा होना देगे के शाहरी देchnY जरूर देना पैसे म्यूजख दीन पूरे लाने है वीडियो दीन पूरे लाने है हणा सारण कूछ सेट हो जणा लेकिन लफजांती कितने किते कमी रह जान दी तोकबंदी दी खास करके कमी रह जान दी और दूसरी गाल अज आइडियेज दी कमी है मतलब वाक वाक तरीकें दे नाड वाक वाक विशेया दे उत्ते गीत नहीं गे दो चार विशेया दे गीत को उम्रहे ने बस हना ये दे नाड की हो रहा जी मेनू कई फोन हो दे है ओ के दे गीत दे ओ पासर जी मैं कै ठीक है कितना दा ओ वर्शिप टाइप हो गई नचन वर्शिप थोड़ा कहीं दे दौानों ही तो वर्शिप कहीं दे म्यूजिक दो बेना तुसी अपने बाथरूम ची गा दो यह भी वर्शिप तो कैंद वर्शिप नू एक नजरिया दे दता गया वर्शिप दी पहचान पंजाब चखास करके ए बना दिती गई वर्शिप दा मतलब है तेज तेज गीत गाओ तो ओल बज़े नची जाओ नची जोड़ना भास दोड़ना जोड़ना बस एगालिया तोड़ना न नहीं मालो कोई दुखिया इस तरह ना बेटा हो यह जड़ा कि बड़ा बमार है आप आपक Sachen के वी खड़े हो जा suspects की ओ नचेगा ओनों असी जोड़ सakते हैं आँ आँłeं यह उनू अंगी कारवा ले लेग का रहा करें तो वापस मुड़े और इस शब्दान दी जांगा एक्चुली शब्द जे शब्दानों ना समझांगे तक गीत किना मर्जी अलाप होई जान किने मर्जी सरकमा होई जान तक मैंनों नहीं लगदा ओदा कोई फरक पहुगा किसे दे जी जी बिल्कुल बिल्कुल चब्द मर्गे मेरा सारा ही जड़ा जो रहा मेरा एक योद्धिया मैं कई वर्षी परन मिलके क्या के लफजाते त्यान दी एकल हो रहा पास्टर जी कई मैं अक्चुली मसीही जड़े वर्षी पर सुने हो ना देख दाया जड़ा मसी पर जने आ उस लो चाल रहा मालो देख अधाय है ऑड़ा है और सभी ही सरगम लगा रहा है और सप्वज विंधियो सर्गम लगा रहे है एदे बारे तुसी की को गए एब बहुत वड़ी गाले आते मैं के ना वड़ी गाले है गिया पर एक ओड़ी भी है साब ने इंटर्वियू से सुननी सुननी है तो आपा रही है ना रही है कोई पता नी क्योंकि साब इतना चाल दा या जिन्दगी दा की पता पर या गाले तुसी बहुत सुनी किये देखो अपा जो गाल कार दे है हिंदी गीता दी अपा सारे सुन दे आए मौमद रफी हाना ओ दिया सर्गमा चैक करो कि नियल आया अन्ने अन्ने जिर्डफे बंदे सी जिन्ना अपने वर्शी प्रहदी भी गाले की दीआ प्राहँ बंदया नू लफजादा बहुत पता सी पता क्यों पता सी क्योंकि उन्ना ने उस्ताध कोड़ो चैपेड़ा क्रॉत एक हा है माँआ है कि दुनिया चे जिनने फेमस सिंगर हुए सारा कुछ हुए उसी सर्गमा चेक करो बहुत काट लाई ओफील सी उना देन था संगीत भी दिखाओ पर संगीत ना ना दिखाओ के फील खत्म हो जाओ तो ए शब्दा दा योद्या अपाते लड़ दे रवांगी ते बस प्रभू करे के इक हजार तो प्लस गीत हैं एंगी और तुसी ज़ड़े एक हजार तो प्लस गीत ने कुछ हो दे विच्च ओनो सुनाओ भी अगर कुछ तु利ख लिख्या है आइँ अप तो लिख्या है जहां फिर लोकान ही लिख्या है क्यों बदल जाँ प्लीर सानो कुछ सत्रह संआओ कियां गादते ते साड़े बड़े प्यारे साड़े ब्रादर बक्षीश मसी उन्हाने एक गीत गाया के मैं बीजन चले आँ ये सुतो गादेवी और उन्हा वदिया गीत आँ के उस गीत दे वेचे जे वड़ेया जावे ना ते ओ सानु सिद्धा प्रबुदे नाल जोड़ दाया के मैं बीजन चले आँ और गोणा तेरा का ठीक ना दीपक जांसन जी लेगी प्रबुदा तानवाद होवे और सैंकडे वारोना ने सेज़ां ते गीत गाया सेवादे मैदान वीचोजे किसे दिन में वापस नाया जांग जारी रखी एथे मैं कहना चाहना के एस गीत ने हमाने ते गेलनों बाहर लेंदा नहीं ते मैं अपने दायरे ही चीसी गए और उस तो बाद होड़ी होड़ी एदर उदर जाना शुरू कीता बलोना शुरू कीता वर्शी पना देनार तो इस तरह प्रभुदा काम बदया ते एक हूर गाल्या कि एक हुंदा या लोक का देलें लिखना कि लोक की सुनना चाहूंदेने लोक केस्तरा संतुष्ट होंगे उन्डान केस्तरा तरस नहीं मिलेगे एक हुंदा अपना पर्सनल लिखना आपनी पर्सनल शायरी जुन्दा है जड़ी तुसी लोका सामने गारे उदे चो प्रॉपर नहीं गा उदे चोंने कई चीजा वेह के शायरी पेश कर नहीं लोका लिखना एक हुंदा उन्हों अपना स्कून है उदे सामने कोई भी सुरूता नहीं पर आप ही कह रहा ते आपना मतलब उनने आपनी संतुष्टी ले लिखे तो मेरे को कई गजलाने अपनी संतुष्टी ले लिखिया तो मैं चावागा कि मैं तो खोड़ी जेडे ने को सना वा तो एक घजल ताजा शेर ने देखना के एजड़ा गजल दा बैर है हजज बैर दे वीच्चे है मैं ऐ घिवर्दिया ह stimulating आए ये पाशा मैं घजल दी तकनीक दी फीकलबकी किती है जिद्याजी ऐ जड़ा हो गया अधरबारी रा गया पैर भी रा गया है और अगजल दी तकनीक दसी हमुफाइल लूमुफाइल लूमुफाइलं न दी चाल दा चलन कीया मसीजे मिल गया मैंनू ते मेरा सर गया समझो मुफाई लुन मुफाई लुन मुफाई लुन मुफाई लुन मसीजे मिल गया मैंनू ते मेरा सर गया समझो मसीजे मिल गया मैंनू ते मेरा सर गया समझो किसे ओडा जही तर ती ते बदल वर गया समझो गरीबी दर्द हो के हंजुआ वाल पेठना करेओ जदो एहसास ना हो वे ते बंदा मर गया समझो किसारी उमर लई मेरा कटोरा पर गया समझो हवावा गर्म सडका गर्म पैंडा अगवरगा है तु मेरे नाल जे तुर पैं ते मौसम धर गया समझो तो आखरी घजल दाश यह रहा के गड़ी नुकर चौराहे विच बजारा मैं फला अंदर अमानत नजर ना आवे ते अपने कर गया समझो तु मैं वहावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा अगर मार लो माव मावदेति लाओना मैं लिखा लग जा गजल ताम इनुट काइदा नहीं पता तो मैं गजल नहीं लिख पाऊंगा पता नहीं की लिखता वाँ तो ना किसे तो गाया जाए सो प्लीज इस गाल नू जरूर देखियो और आईये मैं कहोर गाल पुछनी चांदा या पास्टर मांते गेल जी सो मसीहत देविच भी बड़े लेख को होए ले उनना दे बारे भी तुछी थोड़ा दस्विक किना किना तो तुछी जानू ओ जी मैं ज्यादा नाम ज्यादा क्योंकि क्योंकि मैं अजडे दौर्दा शायर है दे पिछले दौर्दे मैं सुड़ा जस तरा गीटना दी वेच नाम जैं नि मैं मिलया भी नई видео । ये दवार से खुशी पर जी ने बहुत सुणा उनना लिख़िए मैं मिल्ग referendum पर मैं उना दा सतकार करना कि उनने मसीहत दी चोड़ी चुको जी लफज पाए जिन्दे नाड कहियां दे जिन्दगियां तब दील हुई है सता खुशी पर जी बहुत यानि के वधिया उना लिखिया ते बहुत वधिया लिखिया और बहुत सारा लिखिया उना ने बहुत सोण लिखै उना साबी सर्वाली जी उना ने बहुत सोणा लिखै, एक उने अक्सर गी ते काया, अक्सर मैं गिर जाता हूं, शालोम जेकब झी ने काया, एक पर आन्यों मेरा दिल उस्वाणिया, क्योंकि उना नहीं बहुत सोणा लिखा प्रबु नो चोटी उमर चे बहुत बरके देवे पिस एक गाल ओ याद रखे कि इस उमर ते सदाई शेतान दी अक हुंदी जो प्रबु किसे नो इस्तेमाल करदा ना उस समझ लो कि शेतान दे नाड उने युद शेड ले इस सदाई जिनना बंदा नमर रहूगा हलीम तो जिस तरह उन मसी फिल्मा भी आ रही है तो उसी मेरे सामने ही हो आजी देखो जिदा शायरी दे रहा ही मैसेज पहुंच रहा है संगीत रही मैसेज पहुंच रहा है परचार रही मैसेज पहुंच रहा है मसी फिल्मा भी क्यों नहीं मैसेज पचाँ साकती है शाट फिल् मैसज पचाऊना तरीका है ना किसे भी तरह पचाऊना मैसज पचाऊना है और हर एक तरीके देना यह असी काम कारसा करें में जुनानिया ले, जुनानी बंहां , जुद्यीया ले, जुहुद्यी बंहां अलूस कहें दा, मतलब जाए दा कहें दा कि हैंकoper किक, मसीह तक लेखें घरी की, हार एक तरीके नाप्रवुदा प्रवुदा काम होके, कि अिशाना तो ही, इशाना प्रभी शुमसी है तो बहुत सारे लेखक ने में जनना दे नाम नहीं ले सक्या तो मेरे बिल्कुल नजदीक सीरोमिका जो झाथ गया चित गया दे लेखक मैं जोन मैं उटयार नहीं मैं जिस्त गव उथा मैं उटहाई जा माझि司 about the music about them कृई सारे ले लेक इन्याशन कीटी आई तो घू करना डेक चाहिए तो लेखक लेखकर जेघा तो बहुत गड़तानी चाहिए मेरे 10 सन लगए तो खिलादा परा मेरी कोई फीस में फीस होएगी म्यूजिक डिरेक्टर दी या वीडियो बाड़ेगी मेरी कोई फीस नहीं मैक पासर है तेरा फर्ज बाण दा आया कि उन्हें मेनित कीती है, मैं दो चीजा ज़ना सदा बन देना लेरिक्स प्लस कॉंपोजिशन दो चीजा ते मेरी यह हो गी है उन्हें की गीता उन्हें नगली करनी बाच उसी किसे नों गीत लेकर दो उन्हों को भी गाले को बनवा कॉम्पोजिशन ते बहुत मेनत लग दी मैं शेय शेय केंटे एक गीते बैठ दा हूँ बच्चे सौजान दे जिदो कमरा गर्म हुंदा गर्मी दे करके मैं मैं लिख दा है और तुसी राती जो शुत्ते सी गे साड़ी तुसी सुत्ते सी थे मैं कविता लिख दी से कि मैं उस कविता दिया दो चार लाइना सुनोंगी है चुम्णा उसी आप भी दा सकते हो क्यों करता है जडिया ओ रात असी पास्टर जी आदे को सीगे रात तक्रीबन डेड़ वाइदा टाइम सीगा और असी सब सुत्ते पे सीगे ता पास्टर जी उठके कुर्सी दे बै तो कविता है के जिन्दगी मैं एक गाल करनी है जिन्दगी मैं एक गाल करनी है बस होन एक दो पाल करनी है बस होन एक दो पाल करनी है मैं कहना हा अज करनी है तूं कहनी है कल करनी है मैं कहिना हाँ आज करनी है तू कहिनी है कल करनी है रोटी खाके विहां पुखे मिलके रहे रुखे रुखे चंगा सी मर जान्दे कुखे एहो मुश्कल हाल करनी है जिन्दगी मैं एक गल करनी है तू इस तरह कवता मिल दी गई अपा लिख दे गए तो इदह एक होर स्टेंज आया के अपने आपनों मिलने हुना इन्ने बोज ने हेलने हुना जिए ने जिन्ने वेच दिलनी हुना अपने आपनों मिलने हुन्दा इनने बोजने हिलने हुन्दा जियों सीने विच दिलने हुन्दा दिलनों मिलके चल कहनी है जिन्दगी मैं एक गाल कहनी है बस थोड़े कुपाल कहनी है मैं के नहाज कहनी है तू के नहीं एक गाल कहनी है पर जिंदगी मैं एक गाल कहनी है अच्छी शायरी लिखी होई है जिंदगी मैं एक गाल कहनी है गालतावनाने सारी विच्दासी दिती है केड़ी गाल कहनी है सो राब्दे प्यारेो मसीही तेड़ी वर्षी पे है ओ टीकी हुई है अच्छी अते वदिया टांगदी लेखनी ते जे लिखनी वदिया नहीं ता उन्हों अच्छे तरीके ना गायवनी जा सकता तो मेरी गुजारिश अंतने विचे ही है प्लीज किरपा करके अच्छे अच्छे लेखका तुझे मसीह लेखका नो गीत लेए और ना ले गलहोर प्लीज ओना दी मेनत अन्हों जरूर देगो मैं रात देख्या पास्टरी तो नो तक्रीबान दो तुन केंटे मकी देख्या गर्मी जे बैठके उन्हों ने इसके वीता नो लिख्या और बड़ा ताइम लागदा है आप एकदम कैदने या ए जी मुफ्त आया ते मुफ्त वांड़ देओ पर मेरे नो लागदा है जरू सो इनार यां बड़ियां मेंता ने बड़ा कुछ कीता होया है आप दे बच्चानू अगे लेके आ रहे ने सो इसे विची विची एक बेटी शिफादा भी आपा सौंग जड़ा सुनांगे ता आये और फिर आपा समापती देवाल उस वाल जावांगे एक बेटी शिफाद आपा चोटा जा सौंग जड़ा है और सुन लेने हैं एक दो लाइना देविच और नाल ही अपा अज दी इंटर्व्यू नुफे समाप लिए अचल नाल है और आप लोगो साथ मेरे जाएंची इग आपा जी दा लिखा है तो तो अच्छों साथ मेरे जाएंची की एक दो पापा जी दा लिख्या है मैं सब भी आपक जाना चांग है हाली हाली जिंदगी अंदर आंधियां रहने बहारा हॉ利 हाली जिंदर आंधियां रहने बहारा जुड़ गईयाने मेरी अमुड़तों ये सुदे संगतारा जुड़ गईयाने मेरी अमुड़तों ये सुदे संगतारा हौली हौली जुगी अंदे ओंदियां रेन बहारां रात दा रेंदा फिकर सी जदवी पैंदियां सी तिरे काड़ां मेरे कच्ची शत दियां सी फट चुकियां तरे पाड़ां तिरा मांगूं चुब दियां सी बारिश दियां बोशारां तिरा मांगूं चुब दियां सी बारिश दियां बोशारां हौली हौली जुगी अंदे ओंदियां रेन बहारां कि बहुत इच्छा बेटी ने गाया एक ब्रदी साधे विचकार हो ने और असी उन्हा तो ब्रदा जॉन्स जी असी उन्हा तो पासर अमांद गिल जी जो सेफ कर रहे पुस्ते बारे आपा उननल पुछा आगे घुर जान संजी सब तो पहले जैंसी की जैंसी स्थी मैंता ड़ बहुत बहुत अनवाद करदा जो कि तुसी सफिना टीवी वाले साधे को पहुंचे ओ मैंता ड़ वेलकम करदा और जेस जगह ते आपके तुसी साधे को इंटरवी और सानु बड़ी खुशी हो रही है तो अनु मिलके मैं पड़ते की स्वाल करना चौनदा की तुसी पास्टर जी ना रेंदे यो ता सेव कई हैं तुने केड़ी केड़ी मुश्कला आंदियाने और किस तरह तुसी ना देख दे यो क्योंकि सेव काईदे वेचे पास्टर अम पास्टर अमान तो अपनी खुद हाट बेती मतल खुद आप प्रैटिकल करके उत्ति गे और वो सेखल ते गे और उना दा पसीना चुंदा से केंदे के मैं पांज केंटियां दे वेचे जगा ते पहुंदा से परमेश्र केंदा से परमेश्र कि ओनी बर्कत दोएगा जै आज जैसी परमेश्र नो कुछ द्वांगे तो तो सानो दोएगा क्योंके साड़ा इही है सारे नो एही बेंतिया के परमेश्र दा वचन जो जुन्दा कुलाम है प्रभी ये शुमसी दे मंगर चलने दी सिख्या लें प्रभी ये शुमसी ने सा दो प्यार किता है क्योंकि ओसानो बहुत जादा प्यार करता है और चैनल वाले चैनल में बहुत-बहुत तानवाद कहएं ना है कि जिननial ने सड़े वास्ते है अपना कीमतिया म वुका देता है जो लोग पानी से नहाते हैं वो लिबास बदलते हैं जो पसीने से नहाते हैं इतिहास बदलते हैं सो इतिहास जेड़ा है पास्टर अमानतिगिल जी ने बदले हैं जिन्नी भी उनने जिन्ने भी गीत उनने लिखे ने सब परमेश्योर दे पवित्रा आत्मा देनल परे होई आते रूव इच पिजे होई गीत लिखे ने कि जेड़ा भी उनननों सुने अते देखे उधी जिन्दगी तब्दीर हो जाए सो मैंनों आस्या कि तुस्स इस इंटर्व्य दे दोवारा बहुत कुछ सिख्या होईगा पास्टर अमानतिगिल जी दी लाइफ दे बारे सिख्या होईगा सो किर्पा करके नों शेयर करें हो चैनल सब्सक्राइब करें हो और शेयर करना ना पूले हो थैंक यू बेरी मच्च गडब्लेस यू आर्ट